हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएंगे क्रीम छेना। तो क्रीम छेना हम अपने घर में छोटी क्वांटिटी में कैसे बना सकते हैं, आज हम आपको बना के दिखाते हैं। आप भी अपने घर में बना सकते हो। तो उसके लिए ये कढ़ाई, जो नास्टिक कढ़ाई है, इसमें हमने साढ़े सात सौ एम एल काउ मिल्क लिया है। इसको हम गर्म करेंगे। दो तीन मिनट में इसका उबाला आ जाता है। उसके बाद में हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। ये उबल चुका है, गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया है। और इसको हम जो गर्म भाप होती है इसका थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे, जिससे इसकी गर्म भाप निकल जाए। गाय का दूध बिल्कुल गर्म ही फाड़ना पड़ता है। तो उसके लिए हमने ये देखिए, ये हमारा पनीर मसाला है। या पनीर मसाला से फाड़ सकते हो या कोई विनेगर से फाड़ सकते हो, साइट्रक से फाड़ सकते हो, नींबू से फाड़ सकते हो, जिससे आपकी मर्जी उससे आपको फाड़ सकते हो। इसमें 20 ग्राम तक हमने पनीर मसाला ऐड किया है। उसके बाद हमने एक गिलास पानी से कप भर लिया है। कप हमारा ढाई सौ एम एल वाला है। इसमें हम कप भर लिए हैं और थोड़ा-थोड़ा हम दूध में ऐड करते रहेंगे। ज़्यादा एक बैग नहीं डालना है, इसमें थोड़ा-थोड़ा ऐड करना है। जब हमारा दूध फट जाए तो तुरंत हम मसाला डालना बंद कर देते हैं। ये देखिए बिल्कुल ये फट चुका है, कप में हमारे बच भी गया है। ये देखिए थोड़ा बचा है, ये दोबारा हम वापस अपने उस बोतल में रख लेंगे। उसके बाद में इसको हम पाँच मिनट तक पड़े रहने देते हैं, जब तक अच्छी तरह पक जाता है। तो ये हमारा पक चुका है। उसके बाद में ये छाननी में मलमल का कपड़ा लगाएंगे। अच्छी तरह साफ सफ़ेद वाला कपड़ा होना चाहिए बिल्कुल, तो हमारे इसमें कलर नहीं होना चाहिए कलर वाला कपड़ा। तो हमने ये मलमल का कपड़ा लगाया है। आप कोई भी कपड़ा ले सकते हो, इसमें कलर वाला काम ना हो। कलर अगर पनीर में आ गया तो फिर हमारा जो चीज़ हम छेना बनाते हैं कलरफुल हो जाएगा। इसीलिए हमने कलर वाला कपड़ा नहीं लेना होता है। छानने में हमने ऐड कर दिया है पनीर। उसके बाद में इस तरह हम निचोड़ लेंगे। उसके बाद में अच्छी तरह दोनों हाथों से निचोड़ लेते हैं। उसके बाद में ये जो गाढ़ा क्रीम जो एंड में गिरता है, इसको थोड़ा सा कप में रख लेते हैं। इससे हम जहाँ रीठे लगाते हैं, रीठे की जगह ये लगा देते हैं। ये रीठे का पानी लगाना होता है, उसकी जगह पे हम ये लगा देते हैं क्रीम। जो हमारा गाढ़ा पानी गिरता है एंड में, वो लगाने से झग बन जाता है। उसके बाद में हमने पनीर अच्छी तरह निचोड़ लिया है। ये सॉफ्ट पनीर बनाना होता है बिल्कुल, कि जब इस तरह फाड़ना होता है कि हाथों से मैश करें तुरंत ये क्रीम भर का प्लेन हो जाए और इसमें पानी भी न रहे। इस तरह पनीर होना चाहिए। अगर मसाला ज़्यादा तेज़ लग जाता है या ज़्यादा गर्म दूध फाड़ देते हो तो इसमें दाने पड़ जाते हैं, फिर दाने मैश भी नहीं होते हैं। इसीलिए जो है बिल थोड़ा सा पानी ठंडा करके फाड़ना चाहिए। और दूसरी बात ये है, मसाले में पानी ज़्यादा मिलाना चाहिए, तब ये हमारा सॉफ्ट पनीर बनता है। उसके बाद में मैश करके हमने इसकी गोलियाँ कर लेंगे। इसमें कोई सोडा, बेकिंग पाउडर या कोई अरारोट वगैरह बिल्कुल नहीं लगता है गाय के दूध में। इसको ऐसे गोलियाँ करके स्पंजी बना सकते हो। इसके बाद हम इसकी गोलियाँ कर देंगे। गोलियाँ हम बिल्कुल ये लंबा करके और फ्लैट कर देते हैं। ये चाप जैसा बनाना होता है, इस तरह हम बनाएंगे, जिस पे हम क्रीम छेना बनाएंगे, क्रीम ऊपर से लगाएंगे। जो खोए जैसा क्रीम हम बनाते हैं, क्रीम छेन क्या नाम है बनाने का लिंक हम दे देंगे। और क्या नाम है, इस तरह हम लंबा रोल सा बना के इसको चपटा कर देते हैं, फ्लैट कर देते हैं। इसीलिए इस तरह ये हम क्रीम छेना बनाएंगे। इससे भी छेना बन रहा है। उसके बाद में हम क्रीम बाद में लगाएंगे, पहले हम सारी गोलियां कर लेते हैं। तो इस तरह हम गोलियां करके तैयार कर लेंगे छेने की। तो ये हमने तीन गोलियां बना के तैयार कर दिया है। अब हम सारा बना लेंगे। तो इस तरह हमने सारा बना के तैयार कर दिया है। के बाद गैस ऑन करके हम कढ़ाई रखेंगे, अपनी प्लास्टिक कढ़ाई, जिसमें हमने छेना को पकाना है। तो इसमें हमने जो चाशनी ऐड किया है, तो ये हमारी पुरानी चाशनी है। तो पुरानी चाशनी, जैसे हम दो दिन पहले रसगुल्ले बनाए थे, वो हमारी चाशनी बची गई, रसगुल्ले ख़त्म हो गए, तो हमने दोबारा यूज़ किया। आप भी ऐसा कर सकते हो। रसगुल्ले की चाशनी साफ़ होती है, बिल्कुल साफ़ परफेक्ट होती है, इसलिए आप दोबारा भी बना सकते हो। उसके बाद में उबाला आ चुका है। इसमें हमने ये देखिए पनीर, जो हमने पनीर का पानी रखा था कप में, इसमें ऐड कर दिया, इससे झाग बन जाता है। उसके बाद में हम ये छेना ऐड कर देंगे, दो दो पीस। ये सारा हम छेना ऐड कर देंगे, दो दो पीस उठा के इसमें एक एक पीस हम ऐड कर देते हैं, जिससे ये हमारा झाग बन जाता है, तुरंत ये फूल जाता है। उसके बाद में जो है चाशनी हमारी दो कप शुगर और एक कप पानी वाली है। इसमें इतना ही चाशनी है, दो कप शुगर और एक कप पानी का चाशनी है, ये ज़्यादा नहीं है, चाशनी इतनी बची थी। तो ये हमारा देखिए फूल फूल के ऊपर आ गया है, अच्छी तरह ये फुल साइज में फूल चुका है। ये देखिए बिल्कुल फूल चुका है। अब इसको हम इस जो हमारी करछी है इससे हम चलाते रहते हैं। इसमें हम पानी भर भर के भी लगाते हैं बाद में, लेकिन अभी हमने नहीं लगाया है। ये पाँच मिनट के बाद हम इसको चेक करते हैं तो अच्छी तरह ये फूल के फूल फूल के अच्छी तरह तैयार हो गया है। उसके बाद में ये झग हमने चढ़ा दिया। दो मिनट के बाद दोबारा अब हम ये पानी लगाएँगे। ये पकते पकते गाढ़ी हो जाती है चाशनी। तब ये हमारा छेना ऑब्जॉर्ब करना चाशनी बंद कर देती है। जब हम पानी लगा देते हैं तो ये तुरंत पतली हो जाती है चाशनी और तुरंत हमारा छेना पानी ऑब्जॉर्ब कर लेता है, चाशनी ऑब्जॉर्ब कर लेता है और ये उसके बाद में ये नीचे बैठना शुरू कर देता है। जब ये वज़न बन जाती है ऑब्जॉर्ब करके तो ये नीचे बैठना शुरू कर देता है। तो इसलिए हम थोड़ा थोड़ा पानी लगाते रहते हैं जिससे छेना ऑब्जॉर्ब करती रहती है। ये पकते पकते गाढ़ी हो जाती है तब चाशनी ऑब्जॉर्ब नहीं करती है। जब तक ये पानी ना लगाइए तब तक ये ऑब्जॉर्ब नहीं करती है। पकते पकते लाल हो जाएगी लेकिन चाशनी ऑब्जॉर्ब नहीं करेगी, इसलिए पानी लगाना पड़ता है। और ये देखिए बिल्कुल पानी लगाया, बिल्कुल ये वजन बन गई और पक के तैयार हो गया। इसको पकते दस बारह मिनट लगते हैं, अच्छी तरह पका के तैयार कर दिया है। उसके बाद में ये हमने पाँच घंटे के बाद दोबारा हमने इस इसको कवर खोला है। उसके बाद में ये हम पीसेज जो है अच्छी तरह निकाल देते हैं। दो दो पीसेज प्लेट में निकाल के तैयार कर दिए। सारा निकाल लिया, आठ पीसेज हमारे हैं और ये हमने निकाल के प्लेट में कर लिया है। उसके बाद में ये हमारा खोया है
जो साढ़े सात सौ एम एल का हमने तैयार किया है, रात को तैयार किया है और ये सुबह हम फ्रिज में रख के और बिल्कुल टाइट हो गया है। अब इसको क्या करेंगे, हम दोबारा छाननी से निकाल देते हैं जिससे ये बिल्कुल प्लेन हो जाता है। ये देखिए बिल्कुल ये अच्छी तरह ये बारीक जाली है, इससे निकल जाता है। बिल्कुल ये प्लेन क्रीम जैसा हमें ये खोया बनके तैयार हो जाता है, क्योंकि ये ऊपर सिकरी सी जम जाती है ठंडा होने के बाद में, इसलिए हम दोबारा इसको छाननी से निकाल देते हैं। ये हमने छाननी से, बड़ी छाननी है हमारी, इसमें से निकाल दिया है। कोई भी छाननी बारीक से आप निकाल सकते हो इसको। उसके बाद में थोड़ा सा हमने गर्म दूध ऐड किया है। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करके बिल्कुल मुलायम सा क्रीम बना लेंगे। क्रीम जैसा खोया बिल्कुल अच्छी तरह हम बना देते हैं। इसमें हम थोड़ा सा स्वाद के लिए इलायची पाउडर ऐड करेंगे। तो पहले हम मैश कर लिए हैं, उसके बाद में ये हमारी इलायची पाउडर है। इसमें हमने इलायची पाउडर अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे खोए में। तो ये हमारा क्रीम बर्की जो है खोया बनके तैयार हो गया है। उसके बाद में अब हम ये छेना पे लगाएंगे अपना क्रीम। तो ये चाकू से इस तरह हम बिल्कुल क्रीम क्रीम लगा देते हैं। ये बिल्कुल प्लेन क्रीम लगाएंगे, ऊपर से हमें लगाना है तो इस तरह हम लगा देते हैं। कोई भी डिज़ाइन आप लगा सकते हो, क्रीम छेना ही बोलेगा, तो इसलिए हम जो भी डिज़ाइन आपको पसंद हो, आपको आता हो बनाना इसके ऊपर, उस तरह की डिज़ाइन आप बना सकते हो। जितने भी इसके डिज़ाइन बहुत अच्छ बहुत होते हैं, सब अलग-अलग के डिज़ाइन बना के लगाते हैं। इसको ही क्रीम छेना कहते हैं। तो ये इस तरह हमने क्रीम लगा दिया ऊपर से। अब ये क्रीम छेना हमारा इसी तरह बनता है। क्रीम लग गया तो छेना हमारा क्रीम छेना बन के तैयार हो गया। इस पे और भी डिज़ाइन आप कर सकते हो। इसका जो है गार्निश के लिए और भी डिज़ाइन बना सकते हो, और भी कोई ड्राई फ्रूट बढ़िया से लगा सकते हो। तो इस तरह ये हम जब बिल्कुल हमने क्रीम लगा दिया तो क्रीम छेना यहाँ हमारा तैयार हो गया। अब इसके ऊपर गार्निश किस तरह करेंगे आप, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। तो इस तरह हम पहले हम ये हम तैयार कर देंगे। दो पीसेज हमने इस तरह क्रीम लगा दिया है। उसके बाद में हम सारा लगा देंगे। इस तरह हम सारा लगा के तैयार कर दिए हैं। सारा क्रीम जो आठ पीसेस थे हमारे, आठ पीसेज में लगा दिया है। और जो हमारा क्रीम जो है खोया क्रीम बचा हुआ है, इस पर थोड़ा सा हम येलो कलर लगाएंगे। ये देखिए हाथ में बिल्कुल हल्का कलर लगाएंगे। तो ये बिल्कुल हल्का कलर हमने येलो इसमें लगाया है। मैश करके बिल्कुल हम कलर मिक्स कर देंगे। उसके बाद में ये मिक्स करके हमने तैयार कर लिया है। उसके बाद में ये हमारा जो है फूल वाला निप्पल है, जो इसमें कपड़े में सट रहता है, बिल्कुल ये अच्छी तरह बन के आता है। तो ये देखिए बिल्कुल ये न्यूजल जैसा, ये बिल्कुल हमारे ये चार निप्पल हैं जिसमें अलग-अलग डिज़ाइन के बने होते हैं, जिससे फूल भी पड़ जाता है, लंबा लकीर भी पड़ जाता है और अलग-अलग डिज़ाइन के चार हैं। इस तरह हम पहले फूल वाला लगा लेंगे और इसमें हमने खोया जो हमने क्रीम तैयार किया कलर वाला, ये इसमें ऐड कर देते हैं। उसके बाद में ये देखिए हमने छेने के ऊपर इस तरह छोटा-छोटा सा फूल बना देंगे साइडों में। तो ये साइडों में हमने इस तरह फूल बना के तैयार करना है। छोटा-छोटा जो है साइड में बनाते हैं। इस तरह जो है हमारे फूल तैयार हो जाते हैं। दूसरे पीसेस पे भी हम बना देंगे। ये चार तरह के निप्पल हैं अलग-अलग डिज़ाइन के, जैसे भी मर्जी आप इस पे क्रीम लगा सकते हो, फूल जैसा क्रीम बना सकते हो। तो इस तरह हमने दो पीसेज पे लगा के तैयार कर दिए हैं। ये दो पीसेज हमने क्रीम लगा के तैयार कर दिया। अब इस तरह हम सारा बना लेंगे, ये हम आपको दिखा रहे हैं। इस तरह जो है साइडों में हमने फूल निप्पल से बना दिया है। अब इस तरह आप हम सारा बना लेंगे। इसके बाद में तो सारा बना के हमने तैयार कर दिया है। अब सारा हम दूसरी प्लेट में हम अपने पीसेज ऐड करेंगे, अच्छी तरह जोड़ देंगे दूसरे प्लेट में। अब ये हमारा क्रीम छेना बनके तैयार है। आप भी इस तरह अपने घर में बना सकते हो। इस पर हम गार्निश भी कर देंगे। हमारे अनार के दाने हैं जिससे हम गार्निश कर देते हैं, देखने में अच्छे लगते हैं। थोड़ा सा हम पिस्ते की कतरन भी लगा देंगे। यहाँ आप अपने मर्ज़ी से जो भी ड्राई फ्रूट लगाना या कोई चेरी लगानी, टूटी फ्रूटी लगानी या कोई करौंदा चेरी लगानी, यहाँ कोई भी गार्निश आप कर सकते हो। जैसे आपको डिज़ाइन आता हो वैसे भी कर सकते हो। क्रीम लगा दिया तो क्रीम छेना हमारा तैयार है। आप भी इस तरह अपने घर में बना सकते हो। सिर्फ सिर्फ हमने क्रीम साढ़े सात सौ एम एल दूध का बनाया है और साढ़े सात सौ एम एल दूध का हमने छेना तैयार किया है। अब हम आपको पीसेज ये चम्मच से देखिए काट के दिखाता हूँ आपको। तो ये देखिए हमारे बिल्कुल सॉफ्ट जो है क्रीम छेना तैयार है। आप भी अपने घर में इस तरह बना सकते हो। और हमारे छेने की हर आइटम हमारे चैनल पे मौजूद है। आप हमारे चैनल पे जाके छेने की हर आइटम, रसगुल्ले, गुलाब जामुन, बर्फ़ी, सारा कुछ।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हलवाई वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.